हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो सीबीएसई बोर्ड ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की डेट शीट जो है वो रिलीज़ कर ली है। आई होप कि अब तक आप सबने डेट शीट चेक कर ली होगी। अभी आप लोगों को अपने बोर्ड एग्ज़ाम्स के लिए प्रैक्टिस जो है वो स्टार्ट कर लेनी है। तो प्रैक्टिस किस तरह से करनी है उसी के बारे में साइंस सब्जेक्ट के लिए आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ सेशन 2022-23 के लिए एक सैंपल क्वेश्चन पेपर। ये सैंपल क्वेश्चन पेपर आप लोगों को सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर भी मिल जाएगा। इसके अलावा आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल जो है वो ज्वाइन कर सकते हो। उस टेलीग्राम चैनल के ऊपर भी आपको ये क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि साइंस में किस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो आप लोगों को फाइनल क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेंगे और किस तरह से आप इन क्वेश्चंस की तैयारी कर सकते हैं। तो अगर आप लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं तो आप लोग हमारे साथ इस वीडियो को अंत तक देखें। तो देखिए, सबसे पहली बात यह है कि आप लोगों का साइंस में जो क्वेश्चन पेपर रहेगा वो 80 मार्क्स का रहेगा। अगर हम लोग बात करें इस 80 मार्क्स के क्वेश्चन पेपर में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको 39 क्वेश्चंस आने हैं और ये 39 क्वेश्चन 5 सेक्शंस में डिवाइड होंगे। अगर हम लोग बेटा बात करें तो हमारे पास जो इसमें सेक्शंस हैं तो जो सबसे पहली सेक्शन हमारी रहेगी वो रहेगी सेक्शन ए। तो सेक्शन ए के अंदर total question 20 objective types question रहेंगे, जिसमें हर एक क्वेश्चन जो है वो एक मार्क्स का रहेगा। सेम तरह से अगर हम लोग बात करें सेक्शन बी की, तो सेक्शन बी के अंदर six very short answer type question रहेंगे और जिसमें हर एक क्वेश्चन जो है वो आपका दो मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें सेक्शन सी, तो सेक्शन सी में सेवन क्वेश्चन रहेंगे और जिसमें हर एक क्वेश्चन आपका थ्री मार्क्स का रहेगा, जिसका आंसर आप लोगों को फिफ्टी टू एट्टी वर्ड्स के अंदर जो है वो करना है। इसके अलावा बेटा अगर हम लोग बात करें सेक्शन डी के अंदर, तो सेक्शन डी के अंदर आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन रहेंगे, जो कि हर एक क्वेश्चन फाइव मार्क्स का होगा, जिनका आंसर आपको एट्टी से वन ट्वेंटी वर्ड्स के अंदर करना है। लास्ट सेक्शन, सेक्शन ई जो है उसमें आपके थ्री सोर्स बेस्ड या केस बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे, जो कि फोर मार्क्स का हर एक रहेगा, जो कि टोटल मार्क्स अगर इसके हम लोग देखें तो ट्वेल्व मार्क्स का ई सेक्शन होगा। तो अगर आप लोग इन पांचों सेक्शंस को मार्क्स को कंबाइन कर लें तो आपका एट्टी मार्क्स जो है एट्टी मार्क्स का क्वेश्चन पेपर बनेगा। अभी बात करते हैं कि इन सेक्शंस में जो आपके क्वेश्चंस हैं वो किस तरह के क्वेश्चंस रहने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर आप लोग देखें तो मैंने अभी आपको बताया कि सेक्शन ए के अंदर जो फर्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चन है वो वन मार्क्स के रहेंगे। इसमें figure based question, assertion reason types question, MCQs types question या वन मार्क्स क्वेश्चन हो सकते हैं। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर सबसे पहला क्वेश्चन देख सकते हैं।
तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो आपका फिगर बेस्ड क्वेश्चन है, जिसमें क्वेश्चन में अगर हम लोग बात करें तो आपको बोला गया है the change in colour of the moist litmus paper in the given setup is due to. तो आप लोगों को देखो कि इसमें एक टेस्ट ट्यूब दी है, टेस्ट ट्यूब के अंदर, अंदर जो है वो सोडियम क्लोराइड जो है वो डाला गया है, एन ए सी एल डाला है। और ऊपर अगर आप लोग देखें तो इसमें क्या लिखा गया है, dropper containing concentrated H two S O four. तो आपको ये चीज़ पता है कि एच टू एस ओ फोर जो है जब ये डिसोसिएट होगा तो ये आयंस प्रोड्यूस करता है। कौन से आयंस प्रोड्यूस करता है बेटा, आप लोगों को पता है, that is H positive ion, और इसमें आपके सेकंड जो आयंस बनेंगे वो S O four two negative ions बनेंगे। बट अगर हम लोग देखें तो ऐसे कंपाउंड जो हमें एच पॉजिटिव आयंस देते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं एसिड। तो अगर आप लोग इस फिगर में देखें तो आप लोग इसमें डिलीवरी ट्यूब के ऊपर जो है वो एक गीला लिटमस पेपर पड़ा हुआ है। तो जब इस गीले लिटमस पेपर का जो कलर चेंज हो रहा है वो कलर चेंज होने का कारण आयंस हैं। और इधर आप लोग देख सकते हो कौन से आयन है, एच पॉजिटिव आयन है। तो आप इसमें ऑप्शंस देखेंगे तो ऑप्शंस देखिए, सबसे पहले जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आपके पेपर में आएँगे तो काफ़ी टाइम बच्चे जो हैं वो ये गलती कर देते हैं कि वो पूरे क्वेश्चन को रीड नहीं करते हैं। तो आप लोग इसमें देखो कि फर्स्ट इन्होंने लिखा है प्रेजेंस ऑफ एसिड, सेकंड इसमें बोला है प्रेजेंस ऑफ बेस, थर्ड बोला है presence of H positive in the solution, presence of litmus which act as an indicator. तो जो इसका राइट आंसर आपका रहने वाला है that is third part. But आपको इधर से थर्ड नहीं देखना है, नीचे आपको जो A B C D option दिए हैं तो आपको उसमें से आंसर करना है। तो फर्स्ट इसमें ए पार्ट दिया है, फर्स्ट एंड सेकंड, ये गलत है, ये आप लोग इसमें ऐड नहीं करेंगे। बी है ओनली सेकंड, ये भी नहीं रहेगा। सी पार्ट ओनली थर्ड, तो only third is the right answer for this question. तो आप लोग इसमें सी को जो है वो मार्क कर लेंगे। तो इस तरह के आपके एक नंबर के क्वेश्चन जो हैं वो रहेंगे। सिमिलर वे में क्वेश्चन नंबर सेकंड अगर आप लोग देखें तो वो है इन द रिडॉक्स रिएक्शन। तो आप लोगों को पता है कि रिडॉक्स रिएक्शन क्या है, ठीक है। अब इसमें देखिए आप लोगों को जो क्वेश्चन है पहले उसको समझ लेना है, पहले हम लोग क्वेश्चन को समझते हैं उसके बाद इसके आंसर्स पे आते हैं। तो <clears throat> अगर आप लोग ध्यान देंगे सारे, देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन है M N O plus H C L. तो अगर आप लोग ध्यान से देखो तो इसमें जो M N, M N O two है, ठीक है, वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, M N C L two में। देखिए एक्चुअल में इधर क्या हो रहा है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। तो आपको पता है ऐसा प्रोसेस जहाँ पर रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन हो रहा हो उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं रिडक्शन।
ठीक है, तो इसमें एक्चुअल में एम एन ओ जो है वो क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। अब रिड्यूस होके क्या बन रहा है, M N C L two. तो सबसे पहली बात आपको याद रखनी है कि इस रिएक्शन के अंदर क्या हो रही है, M N O two reduce to M N C L two. तो अगर आप लोग इसमें देखें तो फर्स्ट में लिखा है M N O two is reduce to M N C L two, ये भी ठीक है। सेकंड जो बी ऑप्शन आपको दिया है that is M N O two is reduce to M N C L two, ये भी ठीक है। नेक्स्ट है M N O two is oxidised. देखिए इसमें अगर हम लोग एलिमिनेशन मेथड लगाएं तो थर्ड और फोर्थ पार्ट हो ही नहीं सकते। अब हम लोग बात करते हैं ए और बी पार्ट की, तो इसमें सही कौन सा रहे, रहने वाला है। तो इसमें जो सही वाला ऑप्शन है उसके ऊपर हम लोग बेटा बात करेंगे अभी। तो आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देखें पूरी, अगर इस रिएक्शन को हम लोग अंडरस्टैंड करें। आगे लिखा है एच सी एल, ठीक है, एच सी एल किस में कन्वर्ट हो रहा है आप लोग देखिए, एच टू ओ में। देखिए इसमें क्या हो रहा है, एच का सी एल में से रिमूवल हो रहा है, एच का सी एल में से रिमूवल हो रहा है, ठीक है, और ऑक्सीजन के साथ एच का एडिशन हो रहा है। तो रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन उसको हम लोग बोलते हैं ऑक्सीडेशन। तो इसका मतलब एच सी एल जो है उसका क्या हो रहा है, वो ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है। और ऑक्सीडाइज्ड होके ध्यान से देखिए एच सी एल क्या बन रहा है, H C L H two O नहीं बन रहा है, ठीक है। एच सी एल जो है वो जब इसमें से हाइड्रोजन का रिमूवल हो रहा है, रिमूवल होके सी एल अलग हो रहा है, तो इसका मतलब कि एच सी एल में से रिमूवल हुआ हाइड्रोजन का और क्या बचा, सी एल टू। तो मतलब H C L is oxidise to C L two. तो देखिए ये ऑप्शन कौन सा है हमारा, बी वाला। तो आप लोग इसमें बी पार्ट को जो है वो मार्क कर देंगे। सेम तरीके से आप देखें कि आप लोगों को वन मार्क्स के आपकी स्क्रीन के ऊपर ये क्वेश्चंस हैं, इस तरह के क्वेश्चंस आपको वन मार्क्स के पूछे जाएंगे। हम लोग इस पूरे क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे आने वाले टाइम में। आज की इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपको क्वेश्चन किस तरीके के जो हैं वो फाइनल पेपर में देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से फिगर बेस्ड क्वेश्चन इस सैम्पल पेपर में काफ़ी देखने को मिले हैं, इसलिए आप लोग भी फिगर बेस्ड क्वेश्चन की प्रैक्टिस जो है वो अच्छे तरीके से कर लें। नेक्स्ट देखिए ये assertion and reason types question हैं। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, सेक्शन बी के अंदर जो क्वेश्चंस हैं ये very short answer type question है, ठीक है। तो इसमें <clears throat> इस तरह के क्वेश्चंस आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो कि इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को इसमें मिलेंगे। सेम तरीके से आप सेक्शन डी सी को देख सकते हो, सेक्शन सी के अंदर भी कुछ क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपको सी सेक्शन के अंदर जो है वो देखने को मिलेंगे। तो आप अगर इस पूरे कंप्लीट सैम्पल पेपर को एक बार खुद से सॉल्व करिए, आने वाले टाइम में मैं सारे क्वेश्चंस आप लोगों को सॉल्व करवाऊंगा। अगर फिर भी इन केस आप चाहते हो कि सर ये किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन को मैं आप लोगों को सॉल्व करवाऊँ तो आप कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बता सकते हैं। हम लोग आने वाले वीडियो में उस क्वेश्चन के बारे में कंप्लीट डिस्कशन करेंगे।